हम मटेरियल आपको वो दे रहे हैं जो बेस्ट क्वालिटी का होता है।
जो है
आपकी सॉफ्टर की तरफ बढ़ती है, सफ़ेदी की तरफ बढ़ती है।
चक्की आप
ढाई सौ के जी पर आवर की लगा रहे हैं तो आप पाँच सौ के जी पर आवर का क्लीनर लगा सकते हैं।
दोस्तों यही
ऑटोमेटिक प्रोसेस है पूरा। कुछ चीज़ें बढ़ जाती हैं। काफ़ी सारे कस्टमर्स के रिव्यूज़ बहुत अच्छे हैं उन मशीन्स के बारे में।
तो
नमस्कार दोस्तों, आज हम एक बार फिर से मौजूद हैं AHAMAD associate plants and projects Bareilly पर। यहाँ के पहले भी वीडियो आप हमारे चैनल पर देख चुके हैं। आज के इस वीडियो में हम आपको atta chakki की मशीनें दिखाने जा रहे हैं, इसलिए आप हमारे इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इन मशीनों को लगाकर आप अपना खुद का रोजगार शुरू कर सकते हैं और बहुत ही अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। साथ ही दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और इस वीडियो को अपने दोस्तों और परिवार में शेयर करना ना भूलें। तो दोस्तों, आपका बहुत ही बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। तो चलिए आज कुछ नया सीखते हैं। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज के इस वीडियो में आप हमारे दर्शकों को कौन सी atta chakki दिखाने जा रहे हैं?
तो देखिए, हम लोग basically flour mill, rice mill, oil mill, dal mill और स्पाइस मिल्स में डील करते हैं।
जी। हाँ।
बट आपके इस वीडियो के माध्यम से एक एक टॉपिक करके कवर करेंगे।
जी जरूर।
सबसे पहले हम इस वीडियो में फ्लोर मिल्स आपको दिखाना चाहेंगे।
जी।
तो हम अपनी सबसे बेस्ट क्वालिटी की फ्लोर मिल्स पहले आपके दिखा देते हैं इसी वीडियो में।
हाँ सर, ज़रूर।
मैं आपको बता दूं कि हम लोग रेगुलर सीरीज़ और डीलक्स सीरीज़ के दो तरीके के प्रोजेक्ट्स बनाते हैं। तो आइए मैं दिखाता हूं आपको डीलक्स सीरीज़ में हम लोग क्या-क्या चीज़ें दे रहे हैं, किस कैपेसिटी से प्रोजेक्ट्स शुरू होते हैं, कितनी लागत से, कम से कम लागत से डीलक्स मिल्स हमारे यहाँ कस्टमर्स लगा सकते हैं।
जी। जी।
तो आइए नज़र डालते हैं किस तरीके की मिल्स हैं।
सर, दिखाने से पहले मैं एक बात कहना चाहूँगा दर्शकों से, हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि इनसे जुड़े नए नए वीडियोस आपको हमारे चैनल पर हमेशा मिलते रहेंगे। आइए सर।
देखिए, मैं आपको यहाँ से स्टार्ट करता हूँ।
जी।
ये हमारी दो फुटा चक्की है, इसे दो फुट का चक्की बोलते हैं।
ओके।
एक बेसिक टर्मिनोलॉजी जो लोग atta chakki चला रहे हैं उन लोगों को पता है।
जी जी।
नए कस्टमर्स के लिए ये 24 इंच की चक्की है, मैसिव साइज है।
अच्छा, चौबीस इंच आटा।
देखिए, बहुत सारे कस्टमर्स हमसे कंपेयर करते हैं कि भाई आपकी चक्की इतनी महंगी क्यों है।
जी।
मैं आपको बताऊं, महंगी नहीं है एक्चुअली, हम मटेरियल आपको वो दे रहे हैं जो बेस्ट क्वालिटी का होता है।
जी।
लोग कंपेयर करते हैं कि चक्कियाँ अठारह हज़ार, बीस हज़ार, बाईस हज़ार।
मतलब जो दूसरी कंपनीज है वो सस्ते में भी दे रही हैं।
कंपनीज की बात नहीं करूं तो मैं लोकल वेंडर्स से भी कंपेयर करते हैं तो वो मिल और प्लांटों की चक्कियां नहीं होती हैं, वो चक्कियां होती हैं नॉर्मल छोटे बिजनेसेस के लिए।
लोकल वेंडर्स। जी। जी।
जैसे हमने पल्वराइजर देखे आपके पिछले वीडियोस में, वो यहाँ पे ये मिल के लिए चक्की बनती है।
जी। जी।
तो इसमें आप साइज, हाइट के हिसाब से आप देखेंगे ना तो ये मैसिव चक्कियाँ होती हैं।
हाँ, दे सकते हैं आप यहाँ पर। जी।
इनकी ड्यूरेबिलिटी, लाइफ, वजन, हर चीज़ बहुत अच्छा है। तो ये 24 इंच का सेटअप है। अब आइए इससे बड़ी मैं चक्की आपको दिखाता हूँ।
जी, जरूर।
ये देखिए, ये 30 इंच का साइज़ है हमारा चक्की का।
जी।
ये भी मैसिव और बड़ी चक्की है। 33 बाई 30 इंच के इसमें पत्थर होते हैं।
ये आपको एक जो 24 इंच की चक्की हमने देखी आपको 150 केजी पर आवर का आउटपुट देती है।
दे देती है।
वैसे ही 27 इंच की चक्की आती है वो आपको 200 केजी का आउटपुट देती है, और ये 30 इंच की जो चक्की होती है 250 केजी का आउटपुट देती है।
मतलब अपनी कैपेसिटी के हिसाब से दर्शक दे सकते हैं जैसे।
हाँ जी, इन्हीं चक्कियों को ये मैं पहले मैं इसलिए दिखा रहा हूँ, देखिए स्टोन टाइप ग्राइंडिंग जो है ना बहुत अच्छी मानी जाती है, जिसमें रोटी जो है आपकी सॉफ्टर की तरफ बढ़ती है, सफ़ेदी की तरफ बढ़ती है, चोकर आसानी से आप निकाल सकते हैं।
जी हाँ। जी।
तो बहुत सारे फ़ायदे हैं उसके, इस वजह से आज भी ट्रेडिशनली लोग पत्थर की चक्कियों के प्लांट लगा रहे हैं और काफ़ी सक्सेस है।
जी लगा रहे हैं। जी हाँ।
फिर ये चक्की मैं इसलिए दिखा रहा हूँ because यही चक्कियाँ हम आपको atta plant में लगा के देते हैं। तो शुरुआत इसी से ही है, काम इसी से ही है, बाकी प्रोजेक्ट्स आइए हाँ कर सकते हैं, लेकिन ये प्लांट के साथ कैसे हम लोग सेटअप देते हैं आइए दिखाता हूँ।
आगे चल के मतलब अपना कर सकते हैं आप। जी।
तो Bareilly में AHAMAD associate plant and projects में Faridpur ये Competent Industrial Park है, यहाँ पे आपको ये मिल जाती हैं। तो आप Bareilly ज़रूर विज़िट कीजिए, यहाँ आके मैं आपको ऐसे प्रोजेक्ट्स पर्सनली दिखाऊंगा जो आपके लिए बेहतर होंगे। ये तीस इंच की चक्की जो हमने उधर देखी ये वही चीज़ है।
जी।
इसमें प्रोसेस क्या रहता है, सबसे पहला जो प्लांट में रहता है वो क्लीनिंग सेक्शन रहता है हमारा, वीट क्लीनिंग, गेहूं की सफाई करने का सेक्शन रहेगा।
जी हाँ। जी।
तो गेहूं की सफाई में हम लोग पास 500 केजी पर आवर से क्लीनर शुरू हो जाते हैं।
जी।
मान लीजिए चक्की आप 250 केजी पर आवर की लगा रहे हैं तो आप 500 केजी पर आवर का क्लीनर लगा सकते हैं। वैसे ही आप चक्कियाँ दो लगा रहे हैं जैसे ये रखी हुई हैं, हाँ, तो आप एक टन या डेढ़ टन का क्लीनर लगा सकते हैं।
डबल कर दिया मतलब हाँ कैपेसिटी।
तो ऐसा है जैसे ये पीछे मेरे देख रहे हैं, ये 1.5 टन का वीट क्लीनिंग मशीन है, फुली ऑटोमेटिक मशीन है, 10 हॉर्स पावर से चलती है, 1.5 टन का लोड आपको देती है।
जी।
मैं अभी आपको एक टन का भी क्लीनर दिखाऊंगा, इससे छोटा कैसा होता है।
जी।
फिर यहाँ से वीट क्लीन होने के बाद चक्कियों में जाता है माल।
हॉपर में। जी हाँ।
चक्कियों में पिसने के बाद ऑटोमेटिक सक्शन के थ्रू आपको ये डीलक्स का हमारा चोकर सेपरेटर है।
जी।
तो ये चोकर सेपरेटर में आपका माल जब छनता है आके तो चोकर भी अलग होता है, ब्लोअर सिस्टम आटे को ठंडा भी करता है और डायरेक्ट पैकिंग आप यहाँ से कर सकते हैं। तो ये तो पूरी flour mill देखिए छोटी सी जगह में आप इंस्टॉल कर सकते हैं।
मतलब पूरा सेटअप आपका एक कमरे में मेरे ख्याल से लग जाएगा।
हाँ जी, ये कमरे में तो नहीं लगेगा सर, लेकिन आपको कम से कम पंद्रह बाई बीस फुट का जगह चाहिए और हाइट आपको कम से कम मिनिमम दस फीट चाहिए, मिनिमम।
मतलब हाँ पूरा एक साइज बता देंगे वो ज़्यादा। जी। अच्छा सर, अगर इसको पूरा फुल्ली ऑटोमेटिक करना हो तो
फुली ऑटोमेटिक के लिए मैं आपको नज़र डलवाता हूँ, मैं नज़र डलवाता हूँ, आइए मेरे साथ।
एलिवेटर्स लगेंगे ना इसमें? जी।
फुली ऑटोमेटिक कैसे होता है मैं आपको रेगुलर का प्लांट दिखा देता हूँ। हमारी कोशिश ये रहती है सर कि आपके माध्यम से लोग ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें यहाँ देख सकें और विज़िट करके भी उनको खूब सारी चीज़ें देखने को मिले।
जी।
तो आप ये देखिए यहाँ से जब आप ऑटोमेटिक करते हैं प्रोजेक्ट को तो उसमें हम लोगों को टैंक्स लगाने पड़ते हैं, इस तरीके के वीट के स्टोरेज के लिए और मॉइस्चर सिस्टम देने के लिए हमें टैंक लगाने होते हैं।
ये दिखाइए। ओके। जी।
एलिवेटर्स से माल ऊपर जाता है क्लीन होने के बाद, वहाँ पे जब स्टोरेज हो जाता है, स्टोरेज होने के बाद चक्कियों में गिरता है माल आके, चक्कियाँ पीस के सक्शन ब्लोअर के थ्रू आपको वहाँ पे चोकर ग्रेडिंग के लिए उधर चला जाता है बस।
जी।
तो यही ऑटोमेटिक प्रोसेस है पूरा। कुछ चीज़ें बढ़ जाती है, मेन जो कंपोनेंट है वो चक्की है, सेपरेटर्स हैं और वीट क्लीनर्स हैं, ये ज़रूरी है।
जी। बाकी वो बजट के ऊपर डिपेंड करता है कि बंदा सेमी ऑटोमेटिक लगाए या फुल्ली ऑटोमेटिक लगाए।
हाँ जी, बजट पे भी, हाइट पे भी कई बार आप छोटी जगह पे लगाएंगे प्लांट तो कहीं ना कहीं सब चीज़ें नहीं लग पाती हैं, तो सेमी ऑटोमेटिक वे में भी लगा सकते हैं।
जी। हाइट पर भी डिफरेंस है क्योंकि हाइट पर इसकी काफ़ी ज़्यादा है। जी जी।
बजट तो है ही एक बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है। मैं आपके माध्यम से बताना भी चाहूँगा, हमारे यहाँ प्रोजेक्ट्स जो हैं आपको तीन लाख रुपए से शुरू हो जाते हैं।
ओके।
तीन लाख रुपए में आप 24 इंच का एक ऑटोमेटिक सेटअप लगा सकते हैं, जिसमें चोकर सेपरेटिंग का सिस्टम मिल जाएगा आपको और मोटर भी साथ में मिलेगी। मोटर्स हम लोग जो भी मशीन्स में यूज़ करते हैं वो सब हेवल्स ब्रांड का यूज़ करते हैं, मैंने पहले भी बताया आपको।
ओके सर। जी हाँ।
तो हेवल्स बहुत अच्छी सर्विस देता है। atta chakki के लिए स्पेशल मोटर्स बनाते हैं, तो इन लोगों की जो रिसर्च एंड डेवलपमेंट टीम है वो हमसे निरंतर कांटेक्ट में भी रहती है कि atta chakki में किस तरीके की मोटर्स में क्या इम्प्रोवाइजेशन करें, तो हम लोग सजेशंस भी देते हैं।
जी। जी। जी।
बाकी बेहतर सर्विस है, इस वजह से कंप्लेंट्स कम है और जल्दी होम सर्विस मिल जाती है, तो वही यूज़ करें।
जी।
हम लोग डायरेक्ट कंपनी के डीलर्स हैं तो हम लोगों को रेट्स अच्छे आते हैं, तो कस्टमर्स को उसका बेनिफिट मिलता है।
जी। अच्छा सर, अगर हमारा कोई दर्शक ये दोनों चक्की ना लगाना चाह रहा हो, सिर्फ सिंगल चक्की लगाना चाह रहा हो तब?
मैं बता देता हूँ, ये प्लांट स्टार्ट सिंगल चक्की से ही होते हैं।
अच्छा।
आप प्रोसेस वही रहता है, मशीनें वही रहती हैं। चक्की सिंगल लगाएंगे तो एक चक्की चाहिए आपको, एक वीट क्लीनर चाहिए और एक चोकर सेपरेटर चाहिए, तीन मशीन चाहिए आपको।
जी।
बाकी ऑटोमेटिक करने के लिए आप एलिवेटर्स लगा सकते हैं, टैंक लगा सकते हैं, सब चीज़ ऑप्शनल रहती है प्लांट।
जी जी।
मेन जो काम करती है वो वीट क्लीनिंग मशीन करती है और चोकर सेपरेटिंग और ग्राइंडिंग मशीन करती है। तो इसमें 24 इंच का जो सेटअप आता है हमारा वो छोटा होता है आपका, कम कैपेसिटी में अगर आपको डेढ़ सौ के जी पर आवर का प्लांट लगाना है तो 24 इंच का लगाइए, दो सौ के जी पर आवर का लगाना है सत्ताईस इंच का लगाइए, ढाई सौ के जी पर आवर का लगाना है तीस इंच का लगाइए।
जी। सत्ताईस में जाइए। जी जी, मतलब
ऐसे ही इन्हीं की कैपेसिटीज डबल कर लीजिए तो वो चक्कियाँ भी डबल हो जाती हैं।
डबल हो जाएगा।
पावर की रही बात, मैं आपको बता दूं आपके माध्यम से कि हमारे पास मशीन्स ऐसी भी हैं जो एक ही मोटर से चल जाती हैं और आप आने वाले दिनों में इन मशीन्स को ऑपरेटिव भी देखेंगे यहाँ पे।
जी। जी।
तो काफ़ी सारे कस्टमर्स के रिव्यूज़ बहुत अच्छे हैं उन मशीन्स के बारे में कि एक मोटर से हम चोकर सेपरेटिंग सिस्टम और चक्की चला सकते हैं। नॉर्मली जो प्लांट,
मतलब अलग अलग मोटर लगाने की ज़रूरत नहीं है फिर उसमें।
हाँ जी हाँ जी, तो और नॉर्मली जो प्लांट होते हैं उसमें हम 15 हॉर्स पावर की मोटर 30 इंच की चक्की में लगाते हैं और 24 इंच पे हम लोग 10 हॉर्स पावर की लगाते हैं।
जी।
साथ में वीट क्लीनर है, 5 एच पी लेता है, और जो चोकर सेपरेटिंग है वो तीन एचपी लेता है। तो तकरीबन 18 हॉर्स पावर से शुरू कर सकते हैं 30 इंच का प्रोजेक्ट आप। वैसे ही 15 हॉर्स पावर से शुरू कर सकते हैं 24 इंच का प्रोजेक्ट।
जी जी।
तो ये बिजली का कंजम्पशन हो गया। यही सेम प्लांट आपके इंजन से भी चल जाते हैं।
अच्छा हाँ, वही मैं पूछ रहा था कि अगर मोटर का चलिए बात हो गई, गांव में कई जगह बिजली होती ही नहीं है,
तो ये प्लांट काउंटर शाफ्ट से बहुत अच्छे चल रहे हैं, बहुत अच्छे चलते हैं।
काउंटर साहब तो चल जाते हैं मतलब। जी जी।
आप एक मोटर या एक इंजन लगा के आप पूरा प्लांट उसी से चला सकते
ओके ओके। हाँ, तब तो गांव वालों के लिए बहुत फ़ायदा है इसमें।
हैं। साथ में सोलर से भी अगर आप atta plant लगाना चाहते हैं, सोलर प्लांट से भी करा रहे हैं।
जी। अच्छा, सोलर प्लांट का भी ऑप्शन है। अच्छा।
तो हमें तो बस मशीन आपको उस हिसाब से बना के देनी है कि आप जिस भी चीज़ से चलाना चाहें आपका चॉइस है।
जी, जैसे अगर कोई सोलर प्लांट से लगाना चाह रहा हो तो आप मतलब गाइडेंस तो कर ही देते होंगे ना उन्हें कि किस तरीके से आप मतलब कॉन्टेक्ट कर पाते होंगे।
बिल्कुल बिल्कुल, उसमें कुछ करना ही नहीं है सर। सोलर प्लांट का कंसेप्ट ये है कि सोलर लोग लगाने आते हैं, आपको बहुत सारे वेंडर्स मिलेंगे, आपको वो फाइनल इलेक्ट्रिसिटी आउटपुट लेके दे देते हैं।
जी।
हमें तो बस मशीन इंस्टॉल करना।
वहाँ पर आप अपने मशीन को इंस्टॉल कर दीजिए। अच्छा सर, एक बात का जवाब दीजिए, क्या हमारे दर्शक इन मशीनों से ब्रांडेड आटा मैन्युफैक्चर कर सकते हैं?
बिल्कुल कर सकते हैं सर। ब्रांडेड आटा मैन्युफैक्चरिंग में कुछ प्रोसेसेस होते हैं, वो मैंने आपको बताया।
जी।
ऑटोमेटिक मशीन्स जो होती हैं आपकी, ऑटोमेटिक मशीन्स में जो वीट क्लीनर हो गया, गेहूं एक बार साफ़ हो गया अच्छा, तो जब ग्राइंड होगा तो उसकी क्वालिटी अच्छी हो जाएगी, जब चोकर सेपरेट होगा तो वो और सफ़ेद हो जाएगा।
जी। जी।
तो पैकेजिंग एक इम्पॉर्टेंट है।
हाँ, वो मुद्दा आ जाता है यहाँ पर।
हाँ, पैकेज आपका कैसा है, क्वालिटी कितने समय तक अच्छी रहती है।
जी। जी।
बाकी क्वालिटी ऑफ मटेरियल जब पिसता है तो इन मशीन से बहुत सुपर फाइन आता है, जो नब्बे परसेंट हमारे ब्रांडेड आटा मैन्युफैक्चरिंग प्लांट ही लगते हैं।
अच्छा अच्छा, मतलब ब्रांड की ही ज़्यादा डिमांड है।
आदमी कभी भी कोई प्लांट प्लान करता है तो उसको अपना ब्रांड नेम से ही आटा लॉन्च करना होता है।
जी जी। जी।
तो ये चक्की बहुत सक्षम है उस काम के लिए। साथ में अगर आप नॉर्मल मार्केट में लगाते हैं तो शायद आप इतने बड़े प्रोजेक्ट नहीं लगाते, तो आप छोटी मशीन्स लेते हैं।
जी जी।
तो वो आ, सब यहाँ से आपको क्वालिटी वाइज कोई डाउट अनडाउटेडली बहुत अच्छी चीज़ें हैं।
जी।
आप कभी भी आइए, अपनी कैपेसिटी के हिसाब से प्लान करिए, जो सा भी प्रोजेक्ट लेना है आपको, हम आपको उसकी पूरी जानकारी
मतलब हमारा कोई दर्शक अगर नया बंदा आया बिजनेस में तो उसको पूरी जानकारी यहाँ पर मिल जाएगी, ए टू जेड।
पूरी जानकारी मिलेगी। कैसे आप मशीन को परचेज़ करेंगे तो हम आपको बताते ही हैं, साथ में कैसे चलेगी, इसमें किस किस चीज़ की आवश्यकता है, कितनी जगह की, कितनी हाइट की और कितनी मैन पावर की ज़रूरत है, हर चीज़ की जानकारी आपको मिलेगी।
जी। जी।
आप Bareilly ज़रूर आइए। मेरा आपसे निवेदन है कि आप अपने माध्यम से हमारे कस्टमर्स को बताइए कि भाई Bareilly ज़रूर आइए।
जी।
AHAMAD ASSOCIATES PLANTS AND PROJECTS competent industrial park में स्थित है। यहाँ आके ये प्रोजेक्ट सामने से देखिए, इसकी क्वालिटी देखिए, आपको काफ़ी अच्छा समझ में भी आएगा और बेहतर ढंग से जल्द से जल्द ये प्रोजेक्ट आप लगा पाएंगे।
जी। इसलिए आप एक बार यहाँ पर विजिट जरूर करिए। तो सर आपका बहुत बहुत धन्यवाद इस पूरी जानकारी देने के लिए।
Thank you.
तो दोस्तों आज का वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही अगर आप इन मशीनों के बारे में कोई भी जानकारी चाहते हैं तो आप नीचे दिए गए नंबरों पर संपर्क कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि हम आपके लिए ऐसे ही बिजनेस वीडियो लाते रहते हैं। साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो अपने दोस्तों और परिवार में शेयर करना ना भूलें। जल्द ही मिलेंगे आपसे फिर एक नए वीडियो के साथ। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।